जो कारे चल रहे हैं और जो हमारी पुरानी पहले एंट्री हुआ करती थी वहाँ पर क्या कुछ कारे चल रहे हैं आज 20 मई है चोकि यहाँ पर लखनों में आज चुनाओ है इसलिए यहाँ पर कोई विशेश कारी होता नहीं दिख रहा है सारवजिनिक अवकाश है तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्स्राइब करके बैल इकन में और को प्रेस कर दीजिए डालिगंज जंक्षन की सेकेंड इंट्री की जो बिलिडिंग है उसकी अब आप देख सकते हैं तस्वीर निकल करके सामने आ रही है किस प्रकार से यहाँ पर जो डिजाइन है उसमें बदलाओ किया गया था बाहर पहले यहाँ तक जो सामने पोर्ट को आता था उसको तोड़ा गया और उसके बाद यहाँ पर बाहर तक फर्ष आया है उस पर ग्रेनाइट लग गया है और बाहर भी जो सर्कुलेटिंग एरि है ताकि जो नैचुरल सनलाइट है दिन भर वो परियापत मात्रा में अंदर पहुंचे तो आपको बिजली जिलाने की अवशकता नहीं पड़ेगी पावर सेविंग यहाँ पर नॉन इंटर लॉकिंग टाइल्स रखे हुए हैं इधर हमारी ट्रेक्टर ट्रॉली खड़ी ह इधर हाई मास्ट आप देख सकते हैं उपर लाइट्स लग गई हैं आज चुकि यहाँ पर बोटिंग का दिन था 20 मई है तो यहाँ पर कार्य आप देख सकते हैं बंध हैं और बाहर इस तरह का जो डिजाइन है आपर वो नया डिजाइन डाला जा रहा है इधर राइट अड़ियां दी गई है और बाहर भी यहाँ पर कुछ फुवारा वगरा लगाया जाएगा भी यहाँ पर सामने इधर आने का रस्ता हो जाएगा तेंप्रेरी ऑफिस है जहाँ पर हमारा निर्मार कारे जो चल रहा है और आज तमाम लोग जो पार्किंग का एरिया यहाँ प रास्ता दिया जाएगा रैम पैसी आप इधर देखने है जो यह बन रही है पीछे तक सीडियों से आप उपर यहाँ पर आएंगे दोनों तरफ सीडियां दी जाएगी यहाँ पर इधर भी सीडियां है यहाँ पर रेलिंग लगेगी एक जैसा बता रहें और सामने से फिर अधर रास्ता हो जाएगा उतरने का आगे जाकर के टर्न करते हुए जैसे जैसी भी मशीन खड़ी है इसके पीछे रोड बन जाएगी यहाँ तक आने का रास्ता हो जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं अब जो पहले पोर्ट को तोड़ दिया गया बाहर तक यहाँ पर ग्रिनाइट के जो चौके हैं उनको लगाया गया है अभी यहाँ पर पेंटिंग वगएरा जब हो जाएगी तो बिल्डिंग की तस्वीर एकदम बदल जाएगी पाडबल्ली बंधी हुई है क्योंकि बाहर का जो डिजाइन है वो बिलकुल बदल गया है डाली गन जंक्श आप सामने देख सकते हैं बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं क्योंकि आज हॉलिडे है तो यहाँ पर अभी यह उकलिप्टस के पेंट है यह शायद बाद में काड़ दी जाएंगे कुछ और यहाँ पर छायदार रक्ष जो है वो लगाय जाएंगे पेंट तो बाहर मशीनरी खड़ी है तमाम सारी यहाँ पर आप देख सकते हैं सामान अभी डंप है काम चल ही रहा है और यहाँ से जवाब अंदर आएंगे तो सामने अब आटोमेटिक टिकेट वेंडिंग मशीन यहाँ पर वो भी चालू हो गई है सामने आटोमेटिक टिकेट बंडिंग मशीन रखी है ट्रेन खड़ी है 058 जो जाएगी मैलानी जंक्षन तक टालिगन से अभी जो डिश्टल बोर्ड हैं आपर ये कनेक्ट नहीं हुआ है और बाए हाथ पर यहाँ नया टिकेट घर बन गया है प्लैटफॉर्म नमबर चार पर भी जो शेल्टर लगाने का काम था उसमें आप देखे च्छत स्ट्रक्चर के ऊपर यहाँ पर डाली गई है भी काफी दूर तक यहाँ पर भी आप देख सकते हैं शेल्टर लगा लिया गया है दिशा में और चूकि अब शे बच कर पंदरा मिनट शाम का समय हो चला है तो देखे जीरो पचास अठासी अपने सही समय से डिपार्चर कर रही है मैलानी जाने वारी ट्रेन यहाँ से जीरो पचास अठासी अब निकल रही है प्लैटफॉर्म नमबर एक से प्लैटफॉर्म नमबर दो पर भी ग्रिल करके वहाँ पर नाली बनाई जा रही है गहरी क्योंकि दो और तीन नमबर प्लैटफॉर्म जो है वो भी दुरुस्त किया जाएगा जनेटर चल रहा है नीचे और जीरो पचास अठासी देखिए अब गती पकड़ रही है लोग दोड़ रहे हैं पीछे से तो ट्रेन जा रही है मैलानी जंक्शन की दिशा में अपने अगले स्टेशन मुहिबुलापुर की तरफ ट्रेन जा रही है यहाँ पर आप देखे शिल्टर का कारिकिता हुआ है और इधर भी बिल्डिंग का निर्माण कुछ प्लास्टर वगएरा हो गया यहाँ पर पीछे तक अभी काफी बिल्डिंग बनाई जानी है यहाँ पर और यहाँ पर भी जो प्लैटफॉर्म नमबर चार है जिसी भी ख देख सकते हैं काफी पीछे तक आपको दिख रहा है वहाँ पर पीछे रेलिंग लगा दी गई है इस्टेलिस स्टील की रेलिंग पूरी लगी है वहाँ पर तो यह डालिगन जंक्शन का आपको उपर से नजारा दिखा रहे हैं फुटोवर बिच के उपर से पैदल पुल क आपको हम दूसरे एंगल से दिखा रहे हैं जो शेल्टर का कारी हुआ है चट लगाने का अब ही आगे की तरफ चट लगनी बाकी है नीले रंग की शीट्स लगाई जा रही है जो की काफी सुंदर नजर आती है नीचे आप देख सकते हैं काफी सारी ब्रिक्स यहाँ पर इ यहां से ऑपरेट करने की प्लाइनिंग चल रही है बारा या उससे अधिक कुछ ट्रेंस यहां से आपको आने वाले समय में मिल जाएंगी जो की यहां से बारबंकी की दिशा में भी जाएंगी गोंडा की दिशा में भी सीतापुर और हो सकता है शाजहांपुर की दिशा मे भी जो रोजा वाला रूट है हमारा उस पर अभी कोई ट्रेन नहीं चल रही है यहां से तो वो भी आगे भविश में मिल जाए यहां पर भी आप देखें ड्रिल करके नीचे कुछ पाइपस डाले जा रहे हैं और इदर सोक पिट वगएरा बनाई गई है यहां पर जिसमें बरसात का पानी और बाकी जो रेंड वाटर हर्विस्टिंग कह सकते हैं आप आगे इदर जाएगा मुझे लगता है और इस बाउंडरे के बाहर पूरी पार्किंग है और इदर शेल्टर आप देख सकते हैं जो रैंप उतर रहा है नीचे इस दिशा से और सूरज अब अस्त हो रहा है हवा चल रही इदर थोड़ी हर्याली भी है पेड़ लगें और काम चल रहा है इदर देखिए हलकी फुलकी लेबर है आज शोकी आज सारवजिनिक अफकाश था अब लोग नीशे चलते हैं नंबर एक का शेल्टर जो कि काफी चौड़ा शेल्टर लगाया गया है डिश्टल यहां पर अभी जो घड़ी है प्लॉक एक यहां पर है एक आगे की दिशा में अभी यह कनेक्ट नहीं हुई है और जल्दी ही यहां पर चुकि बिजली के तार डाले जाएंगे केबिल उस पुड़ाने का काम भी चल रहा है यहां पर अभी जो पैदल पुल है उसके गड़र आ गए अभी लॉंचिंग नहीं हुई है फो बी जो हमारा सीतापुर के दिशा में या यूं कहें कि बाच्चनगर के दिशा में डाली गन जंक्शन पर एक और पैदल पुल जो तयार किय जा रहा है अब गड़र्स पहुंच गएं उमीद है कि अब जल्दी ही उसकी लॉंचिंग भी होगी यहां पर आप देखी आगे जो शेल्टर तयार हो रहा है कारे भी चल रहा है और यहां पर भी जो प्लैटफॉन नबर एक का शेल्टर है उसका विस्तार किया जा रहा है जहां तक यह बिल्डिंग पूरी समाप्त होगी इस्टिशन की यहां तक पूरा आगे तक जो शेल्टर है वो आएगा और काफी चोड़ा और बढ़िया मजबूत यहां पर शेल्टर तयार किया गया है ताकि जो बारिश हो तो उसमें यात्री भीगेंगे नहीं यहां पर और अभी इदर जो यह आप देख रहे हैं ग्रिनाइट के बड़े बड़े पत्था रखें चौकी यह सब अभी यहां आगे जो मिट्टी आप देख रहे हैं यहां पर फर्श तयार किया जाएगा और एक इधर से भी फिर यहां पर रिलिंग वगएर लगा करके आने का रै गर्डर सामने आ गए हैं जिनको एसेंबिल किया जा रहा है जनरेटर चल रहा है और जल्दी ही मुझे लगता है यहां पर गर्डर लांचिंग होगी जिसके बाद यहां पर रैंप बनाने का काम तेज हो जाएगा और फिर इस पुल को पैदल पुल को कम्प्लीट कर लिया लाइट्स वगेरे लग जाए शेल्टर वर कम्प्लीट हो जाए इस्पेशली प्लैटफॉर्म नमबर एक का और चार का तो यह थी एक छोटी सी जलक डाली गंज जंक्शन से